Baat Sidhi thi पर ये कविता कवि कुंवर नारायण द्वारा लिखी गई है। इस कविता में किसी बात को कहने के लिए भाषा की सहजता और सरलता पर जोर दिया गया है, जिससे कविता का मतलब और उद्देश्य सुनने वाले तक आसानी से पहुँच सके। कवि कहते हैं कि हर बात को कहने के लिए कुछ खास और निश्चित शब्द होते हैं, ठीक वैसे ही जैसे किसी चीज़ में पेच कसने के लिए उसमें खांचे बने होते हैं। अच्छी कविता और अच्छी बात तभी बनती है जब सही जगह पर सही भाषा या शब्दों का इस्तेमाल होता है, और जब ऐसा होता है तो बिना किसी फालतू मेहनत के वो बात खुद ब खुद बेहतरीन बन जाती है। यानी कविता में भाव के अनुसार ही भाषा का उपयोग करना चाहिए। सो अब हम स्टैंजा वाइज एक्सप्लेनेशन देखते हैं। Baat Sidhi thi पर एक बार भाषा के चक्कर में ज़रा टेढ़ी फंस गई। उसे पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पलटा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिराया कि बात या तो बने या फिर भाषा से बाहर आए, लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा होती चली गई। कविता लोगों के दिलों में तभी उतरती है जब कविता का भाव यानी कविता का मतलब साफ हो और भाषा एकदम सहज और सरल हो। बहुत ज़्यादा जटिल शब्दों का प्रयोग करने से कविता बहुत सुंदर तो लगती है, लेकिन कई बार लोग कविता का भाव यानी कविता के मतलब को ठीक ढंग से नहीं समझ पाते। ठीक यही बात कवि इस कविता में कहना चाहते हैं। इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि कविता का जो भाव और कविता का जो मतलब है वो श्रोता की समझ में सीधे सीधे आना चाहिए था, लेकिन भाषा की पेचीदगी और भाषा की डिफ़िकल्टी की वजह से वो उन भावों को, उन मतलब को अच्छी तरह से नहीं समझ पाए। कवि ने दोबारा जब अपनी कविता को देखा तो उन्हें महसूस हुआ कि भाषा की जटिलता के कारण कविता में कहीं ना कहीं टेढ़ापन आ चुका है, यानी कविता अब समझ में नहीं आ रही। यानी कवि जो बात कविता के माध्यम से कहना चाहते थे वो बात साफ नहीं हो पाई, जिस कारण लोग कविता के भावों को अच्छी तरह से समझ नहीं पाए। बात को सही करने और भाषा को सरल बनाने के चक्कर में कवि ने कविता के शब्दों में थोड़ा सा बदलाव किया, जिससे कि भाषा आसान हो सके और कविता का भाव लोगों की समझ में सही तरीके से आ सके। लेकिन ठीक करने के चक्कर में भाषा में और ज़्यादा जटिलता और टेढ़ापन आ गया और फिर भाषा और बात दोनों ही पहले से और ज़्यादा पेचीदे होते चली गईं। सारी मुश्किलों को धैर्य से समझे बिना मैं पेच को खोलने के बजाय उसे बेतरता कसता चला जा रहा था, क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रहा था तमाशबीनों की शाबाशी और वाह वाह। आखिरकार वही हुआ जिसका मुझे डर था। जोर ज़बरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वो भाषा में बेकार घूमने लगी। जीवन में आने वाली हर मुश्किल का समाधान अगर हम धैर्यपूर्वक यानी सब्र से करें तो वो मुश्किल आसानी से हल हो जाती है। लेकिन अगर हम जल्दबाजी और हड़बड़ाहट में उस मुश्किल को दूर करने की कोशिश करते हैं तो मुश्किल और ज़्यादा बढ़ जाती है। यहाँ पर कवि भी यही बात कहते हैं।
दो वस्तुओं को जोड़ने के लिए पेच में चूड़ियाँ यानी खांचों का होना ज़रूरी है, जिससे कि वस्तुओं पर पेच की पकड़ मज़बूत हो सके। पेच को अच्छी तरह से कसने के लिए उसे सीधी दिशा में घुमाना भी ज़रूरी है, क्योंकि गलत दिशा में घुमाने से पेच कसने की बजाय खुलने लगेगा और ज़बरदस्ती कसने की कोशिश करने पर पेच की चूड़ियाँ खत्म हो जाएँगी या टूट जाएँगी। ठीक यही बात कवि के साथ भी हुई। कवि कहते हैं कि भाषा को सही तरीके से कैसे कहा जाए या कैसे लिखा जाए, जिससे कि वो लोगों की समझ में आसानी से आ सके। इस समस्या को धैर्य और गंभीरता पूर्वक समझे बिना कविता के शब्दों को घुमा फिरा कर भाषा को और ज़्यादा जटिल बनाता चला गया। यानी कविता के भावों को समझे बिना वो कविता में चमत्कारिक या बनावटी भाषा का प्रयोग करने लगे, जिससे कविता बाहरी रूप से तो दिखने में सुंदर लगने लगी थी। कवि की इन करतबों यानी बनावटी भाषा के इस्तेमाल को देखकर तमाशबीन भी उनकी झूठी तारीफ़ और वाहवाही कर रहे थे, जिसे सुनकर कवि भी खुश हो रहे थे। कवि आगे कहते हैं कि मुझे जिस बात का पहले से ही डर था, आखिर में वही हुआ। बनावटी भाषा के प्रयोग से कविता का भाव स्पष्ट नहीं हो सका और ज़ोर ज़बरदस्ती से बात को सुलझाने की कोशिश करने पर बात एकदम प्रभावहीन और उद्देश्यहीन हो गई और वो शब्दों का एक समूह यानी एक ग्रुप बनकर रह गई। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोक दिया। ऊपर से ठीक ठाक पर अंदर से ना तो उसमें कसाव था और ना ताकत। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी, मुझे पसीना पोंछते देखकर पूछा, क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा? इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि कविता में अपनी बात की अभिव्यक्ति के लिए, यानी अपनी बात को समझाने के लिए सही भाषा का प्रयोग न कर पाने के कारण उन्होंने उसे उलझा ही छोड़ दिया है, यानी कविता को और ज़्यादा उलझा दिया है। हालाँकि वो कविता ऊपर से तो ठीक ठाक लग रही है, लेकिन वो भावों को अभिव्यक्त करने में प्रभावहीन है, असफल है। उसे जिस उद्देश्य के लिए लिखा गया था, वो उस उद्देश्य को पूरा नहीं कर पा रही थी। कवि आगे कहते हैं कि कविता में भाषा का सही प्रयोग न कर पाने से परेशान कवि को देखकर बात रूपी नटखट बच्ची ने उनसे पूछा कि क्या उसने सरल, स्वाभाविक और सुविधाजनक तरीके से भाषा का प्रयोग करना नहीं सीखा। ये बात को शरारती बच्चा इसलिए कहा गया है क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा शरारत करते हैं। सो यहाँ पर कवि कहते हैं कि अगर हमें कविता को या किसी भी बात को किसी को समझाना होता है तो हमें उसमें बिल्कुल सरल भाषा का प्रयोग करना चाहिए।